शिम अधों रेमेडिस में आपका स्वावित है और हम आपको बताएंगे पीरामेड की अरहस्य के बारे में अवे पिछले कुछ वर्सों में पीरामेड के लिए नए सीरे से एक चिंतन की शुरुआत होई पीरामेड, पीरामेड की शक्ती और छंताओं और पीरामेड का आधुनिक परिपेक्ष में मानव कल्यान के लाबभाएग उप्योग किस प्रकार किया जाए इसके बारे में जानने की काफी तुसुथता होई है पीरामेड की जानकारी मानव को हजारों वर्सों से और मिश, अमेरिका, चीन, फ्रांस, इंग्लेंड, साइबेरिया, मेक्सिको इन सब अस्थानों में हजारों वर्सपूर को सेक्रों पीरामेड बनाए गया है ये पीरामेड बहुत बड़े हैं और मानव कार साइज में नहीं है अता इन्हें दैनिक घरेडू उप्योग में लाना कठीन है पुराने पीरामेडों में मिश्र का गीजा पीरामेड बेसका सबसे बड़ा पीरामेड बना जाते है इस पीरामेड की जो गुचा है वो 700 फिट से अधिक और उचाई 450 फिट है मिश्र के पीरामेड संसार के साथ अजुबों में से एक माने जाते है ऐसा प्रतीत होता है कि प्राचिन कारमेड का उप्योग राजा महराजाओं के शव को अनंतकाल तक सुरच्छित रखने के लिए किया लिया था आश्यर के बात है कि आशा के अनुरूप पिरामेड में रखे गए जो शव्म है ममी है आज 3600 से 2400 वर्सों के बाद भी सुरच्छित है और मैं किसी पकार के विक्रिती और सडान्द पैदा नहीं विलिए पिरामेड अपनी विशेष संद्चना की वज़ा से ब्रमान्ड की सक्तियों को एकत्र करके पिरामेड के अदद एक विशेष अस्थान पर अत्यत घरिभूत अवस्था में प्रेसित करता है और इस विशेष संद्चना पर रखी गई विस्टूएं वच्चिवित और पदावर्थ लंबे समय तक स्वच्छी तखने में समर्थ हो जाता है पिरामेड की मायावी शक्तियों का अनुभव कई बार पिरामेड पर से उड़कर जाने वाली विमान भी करता है जबकि कुछ समय के लिए वायू यांज होते हैं उनके कई मीटर्स तक कारे करना बंद करते है पिरामेड अभी तक के ग्यात बहुत इक नेमों कि उनसारा कारे करते प्रतीत नहीं होते है और पिरामेड की कारपढ़नाली के वारे मानव को भी बहुत कुछ जानना से थे तो